बॉडी में आक्सीजन की कमी होने से होती हैं ये दिक्कतें जाने क्या है इसके पीछे का कारण नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का हमारे यूटूब चैनल में दोस्तो जब body में oxygen की कमी होने लगती है तो सरीर में कई तरह की बीमारियां होने लगती है इसका सबसे जल्दी और बुरा असर immunity system पर पड़ता है इस हालत में इंसान बहुत जल्दी बीमार होने लगता है और आसानी से कोई भी virus सरीर पर हावी हो सकता है इसी बीच आज हम आपको यहां बताने जा रहे हैं कि बॉडी में आक्सिजन की कमी होने के क्या क्या कारण होते हैं इसके साथ ही हम आपको इसके लक्षड भी बताएंगे सबसे पहले बात करते हैं बॉडी में आक्सिजन की कमी होने के क्या क्या लक्षड है बोडी में आक्सीजन की कमी होने का मतलब है सरीर को अपनी नियमित क्रियाओं के लिए जितनी आक्सीजन चहिए होती है उतनी उसको नहीं मिल पाती है काफी ठकावट फील होना सांस लेने में दिक्कत सांस का फूलना ब्रट सर्कुलेशन स्लो हो जाना और जिससे घबरहाट होने लगती है आईए बात करते हैं कि इस बीमारी से क्या-क्या डर रहता है ब्रेन डेमेज हो सकता है आपका हार्ट अटेक आने का खत्रा रहता है डाबिटीज मरीज का तुरन सुगर लेवल भी बढ़ जाता है थाइराइड, हर्मोन का बिगड़ना ये सारी ऐसी बीमारियां है जो सरीर में आक्सीजन के लेवल कम होने से आपको हो सकती है आईए बात करते हैं ऐसे कौन से कारड है जिससे आपके सरीर में आक्सीजन का लेवल कम हो सकता है गलत लाइफ इस्टाइल का होना कुछ लोग ज़्यादा वर्काउट करते हैं लेकिन डाइट सही नहीं लेते हैं इस तरह के लोगों में आक्सिजन की कमी हो सकती है खाने में आइरन कम लेना क्योंकि फेफडों समेत पूरी बोडी में आक्सिजन का प्रवाह करने में आइरन की एहम होमिका होती है